हेलो व्यूअर्स, आपका स्वागत है इस यूट्यूब चैनल में, जिसका उद्देश्य है आपके इंग्लिश ग्रामर को इम्प्रूव करना। हमने पिछले वीडियो में subjectverbagreement से जुड़े कुछ वर्ब्स के बारे में पढ़ा पढ़ा था। इसके अलावा प्रोनाउन के रूप को हमने देखा था। इस वीडियो में हम लोग एस एस पी पी नियम के अपवाद को पढ़ेंगे, उसका अध्ययन करेंगे। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सामान्यतः सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होता है और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब का यूज होता है, परंतु इसके कुछ अपवाद भी हैं। सबसे पहले हम लोग एक्सेप्शन नंबर वन देखते हैं, जो आई अर्थात मैं, जो फर्स्ट पर्सन सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट है, उससे जुड़ा हुआ है। हम जानते हैं कि आई है जो सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट है, इसीलिए इसके साथ सिंगुलर वर्ब का यूज होना चाहिए। तो पहले कॉलम में हम देखते हैं कि आई के साथ वर्ब टू बी का रूप एम और बाज का यूज हुआ है, जो एस एस नियम को दर्शाता है। आई सिंगुलर सब्जेक्ट है और वर्ब एम और बाज भी सिंगुलर है। बट हम दूसरे कॉलम में देखते हैं कि आई के साथ वर्ब have, do और we one का यूज हुआ है। हैव भी प्लूरल रूप है, डू भी प्लूरल है और we one भी प्लूरल है। हमने वर्ब के रूप का अध्ययन पिछले वीडियो में किया है और वैसे व्यूअर्स जिन्होंने पिछला वीडियो नहीं देखा है वो ऊपर आई बटन में जाकर देख सकते हैं। तो दूसरे कॉलम में सिंगुलर सब्जेक्ट आई के साथ प्लूरल वर्ब का यूज हुआ है, जो एस एस नियम का अपवाद है। तो यही हमारा एक्सेप्शन नंबर वन था और इसे हमें याद रखना है कि आई के साथ have, do या we one का यूज होता है। I run होता है, ना कि रन्स होता है, अर्थात प्लूरल वर्ब होता है, सिंगुलर नहीं। अब हम लोग एक्सेप्शन नंबर टू पर बढ़ते हैं, जो यू से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आपने पिछले वीडियो में देखा है कि you second person singular तथा प्लूरल दोनों नंबर का सब्जेक्ट है। इसके प्लूरल रूप के साथ प्लूरल वर्ब का यूज होता है, जो पीपी रूल के अनुसार बिल्कुल सही है। जैसा कि पहले कॉलम के एग्जाम्पल में दिखलाया गया है, you are students, और एक एग्जाम्पल है you were farmers. You are students means आप लोग स्टूडेंट्स हैं, छात्र हैं। तो यहाँ आप लोग मतलब एक से अधिक लोगों के लिए, यानी सब्जेक्ट प्लूरल है, तो इसके साथ वर्ब are का यूज हुआ है जो प्लूरल रूप में है। इसी तरह से you were farmers, आप लोग किसान थे, तो यू का यूज प्लूरल नंबर में हुआ है, आप लोग मतलब एक से अधिक लोगों के लिए, तो वर्ब भी प्लूरल है। और यहाँ पीपी रूल एकदम सटीक है, प्लूरल सब्जेक्ट प्लूरल वर्ब।
पर यू के सिंगुलर रूप के साथ भी प्लूरल वर्ब का ही यूज होता है। यह एस एस नियम का अपवाद है। जैसा कि दूसरे कॉलम के एग्जाम्पल में है, you are a student, तुम एक स्टूडेंट हो, तुम मीन्स वन पर्सन, एक व्यक्ति। तो यू एक व्यक्ति के लिए आया है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, लेकिन वर्ब are का यूज हुआ है जो प्लूरल वर्ब है। तो यहाँ एस एस नहीं है बल्कि एस पी है, सिंगुलर सब्जेक्ट लेकिन वर्ब प्लूरल है। इसी तरह से एक और एग्जाम्पल है, you are a farmer, आप एक किसान हैं, या you were a farmer, आप एक किसान थे। तो यहाँ यू के साथ प्लूरल वर्ब का यूज हुआ है। अब हम लोग तीसरे एक्सेप्शन की ओर चलते हैं जो अनरियल कंडीशन वाले सेंटेंस से जुड़ा हुआ है। जब वेयर का यूज अनरियल कंडीशन में हो तो यह सिंगुलर तथा प्लूरल दोनों तरह के सब्जेक्ट के साथ प्रयोग किया जाता है। तो इस स्थिति में सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ बेयर का यूज होना एस एस नियम का अपवाद है, क्योंकि बेयर एक प्लूरल वर्ब है। इसे हम एग्जाम्पल की सहायता से समझते हैं। पहला एग्जाम्पल आपके स्क्रीन पे है, if I were a bird I would fly to you, यदि मैं पक्षी होता तो मैं तुम्हारे पास उड़ाता। इसमें आई सब्जेक्ट है जो सिंगुलर है और उसके साथ वेयर का यूज हुआ है जो प्लूरल वर्ब है। जनरली I के साथ बाद यूज होता है, जैसे I was a farmer, मैं एक किसान था, लेकिन यहाँ आई वेयर का यूज हुआ है। यह सेंटेंस कंडीशनल है, अनरियल कंडीशन है, यदि ऐसा होता तो मैं ऐसा करता। तो आई के साथ जो वेयर का यूज है यानी सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब का यूज है, यही है जो एस एस नियम का अपवाद है। इसी तरह से दूसरे एग्जाम्पल में भी हम देखते हैं, she orders me as if she were my boss, वह मुझे ऐसे ऑर्डर देती है मानो मेरी बॉस हो। यहाँ सी के साथ जो बेयर का यूज हुआ है यह भी एस एस नियम का अपवाद है, क्योंकि सी सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट है जबकि वेयर प्लूरल नंबर का वर्ब है। तो अनरियल कंडीशन में ऐसी स्थितियां आती है जब वेयर का यूज सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ भी होता है और प्लूरल सब्जेक्ट के साथ भी होता है। अब हम लोग अंतिम एक्सेप्शन अपवाद को देखते हैं जो है एक्सेप्शन नंबर फोर। यह ऑप्टेटिव सेंटेंस से जुड़ा हुआ है। जैसा कि हमने वॉइस और नरेशन दोनों में ऑप्टेटिव सेंटेंस के बारे में पढ़ा था, और जिन लोगों ने ऑप्टेटिव सेंटेंस का इनडायरेक्ट बनाना नहीं सीखा है वो नरेशन में जाकर इसको देख सकते हैं, या मैं इसे आई बटन में लिंक कर देता हूँ, उससे भी आप उसको देख सकते हैं। तो ऑप्टेटिव सेंटेंस में हमेशा वर्ब के मूल रूप यानी we one का यूज होता है, और हम जानते हैं कि वर्ब का मूल रूप यानी we one एक प्लूरल होता है, एक प्लूरल वर्ब होता है, यानी ऑप्टेटिव सेंटेंस में हमेशा वर्ब प्लूरल रूप में यूज होता है। जैसा कि एग्जांपल है गॉड सेव the king, यहाँ गॉड सिंगुलर सब्जेक्ट है जबकि सेव प्लूरल वर्ब है जो we one रूप में है।
परंतु वास्तविकता यह है कि इस तरह के सेंटेंसेस में मीन्स ऑपरेटिव सेंटेंसेस में मे छुपा होता है, या तो मे लिखा रह सकता है या तो छुपा रह सकता है। तो यह जो एग्जाम्पल है गॉड सेव the king, इसमें मे छुपा हुआ है, उसे हम इस तरह से लिख सकते हैं may God save the king. और हम जानते हैं कि मे एक मॉडल ऑक्सिलरी है और इसके बाद हमेशा भी वन का यूज होता है। तो इस अनुसार यह बिल्कुल सटीक है। छुपा रहने के कारण हमें ऐसा लगता है कि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ प्लूरल वर्ब आया है, परंतु ऐसी बात नहीं है, यह मॉडल के कारण ऐसा हुआ है। तो इस वीडियो में हमने एसएस और पीपी नियम के कुछ अपवादों का अध्ययन किया है। अगले वीडियो में हम लोग जनरल रूल्स का अध्ययन शुरू करेंगे और syntax को भली भांति समझने की कोशिश करेंगे। आप लोग हमारे वीडियो के साथ बने रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद।